Welcome back to all. तो देखिए हम लोग बात करेंगे टीजीटी मैथमेटिक्स का जो सिलेबस है फॉर KVS Recruitment 2022 के लिए, 2023 के लिए। तो KVS का फॉर्म आपका 2022-23 का जो फॉर्म जो है अनाउंस किया गया है वो 5 दिसंबर से भरा जाना है। उसमें जो मैथमेटिक्स का सिलेबस है फॉर टीजीटी, उसके लिए हम लोग अभी बात करेंगे। इससे पहले मैंने आपको पीजीटी मैथमेटिक्स के बारे में समझा दिया था अच्छे से सिलेबस को, राइट। तो आप वो भी लेक्चर देख सकते हो और किस तरीके से मोड ऑफ एग्जामिनेशन और mode_of_selection होगा उसके लिए भी मेरे मेरा एक लेक्चर है, उसको भी आप अच्छे से देखो, ठीक है। देखोगे तो आपको अभी से एक स्ट्रेटेजी प्लान करने में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। यहाँ पे हम लोग देखेंगे ना तो आपको बोलता है कि जो सब्जेक्ट सिलेबस में है, ठीक है, वो एनसीईआरटी बुक से लिया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जैसा पीजीटी में हम लोगों ने देखा था। आइए क्लास सिक्स से लेकर के टेंथ, क्लास सिक्स से लेकर के टेंथ तक का एनसीईआरटी से लिया गया है। तो सिलेबस कुछ नहीं है, सिलेबस बहुत सिंपल है, but however the question will be testing the depth of understanding and application of these concepts at level of graduation. बोलता है ना कि भाई सिलेबस तो सिक्स से टेंथ तक है, लेकिन वहाँ से जो अंडरस्टैंडिंग है, जो डेप्थ ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, वो आपकी ग्रेजुएशन लेवल की होनी चाहिए। यानी क्वेश्चन तो उसी के सिलेबस से निकाला जाएगा, बट लेकिन जो क्वेश्चन का जो डेप्थ होगा वो आपका ये बताएगा कि आपकी डेप्थ ऑफ अंडरस्टैंडिंग क्या है, ठीक है, और आप किस तरह का उससे आउटपुट निकाल सकते हो। तो एक होता है ना कि यही इसका ब्यूटी है KVS के एग्ज़ाम का, और मेरे को बहुत भाता है ये ब्यूटी कि आपको छोटे लेवल का, ठीक है, छोटे लेवल से आपको बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनाने का कोशिश करता है ये। तो जिसमें ज़्यादातर आपको नॉलेज जो है वो नीचे लेवल का होता है, लेकिन उसका जो इम्प्लीमेंटेशन होता है, जो स्किल होता है, वो हायर लेवल का होता है, राइट। तो यहाँ पे आप सिलेबस देखोगे तो आपको सिलेबस लगेगा सब कुछ पढ़ा हुआ है, डेफिनेटली आपका पढ़ा ही हुआ है, बट इसको पॉलिश और इसमें जो अंडरस्टैंडिंग हमारी लानी है वो हमको लाना है ग्रेजुएशन लेवल का। तो ये आपको पूरा पीडीएफ जो है इसके ब्रोशर पे भी मिल जाएगा, साइट पे भी मिल जाएगा KVS के, और मेरे टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से भी आप इसका पीडीएफ देख पाएंगे टेलीग्राम में, ठीक है। देखते हैं हम लोग यहाँ पे, जैसे देखिए आप आप देख पाओगे कि जो सिलेबस है उसको हम लोग देखते हैं यहाँ पे। सबसे पहले आप देखिए है आपका रियल नंबर, ठीक है। तो ये जो रियल नंबर है मेरा, तो बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं। अब इसमें रिव्यू है, ठीक है, नेचुरल नंबर का, इंटीजर, रेशनल नंबर, इस सबको आपको पहले अच्छे से समझ लेना है, रिकॉल कर लेना है, ठीक है। Rational number, recurring, terminating decimal, ये सब आप देखोगे क्लास सिक्स में, सेवन में, नाइन में, टेन में, हर जगह रहता है, ठीक है। Example of non recurring, non terminating decimal, ठीक है, रूट टू, रूट थ्री के बारे में आपको जानना है, उसका representation on the number line, right. इसी तरीके से एक्सप्लेन करना है कि every real number is represented by a unique point. कितना देखिए बेसिक चीज़ है, आप देख पाओगे तो। ओके, नंबर लाइन के बारे में जानना, यूनिक रियल नंबर को रिप्रेजेंट करना, ये सब। तो अगर आप देखोगे तो पूरा सिलेबस जो है आपका आ, क्लास सिक्स में, सेवन में, नाइन में, तो वहाँ से उठा करके यहाँ पे डाल दिया है। रेशनलाइजेशन करना, राइट, उसके बाद laws of exponent and integer power, fundamental theorem of arithmetic, proof of irrationality of root two root three. अब तो प्रूफ तो पूछेगा नहीं, तो सिलेबस उठा के एक्चुअली एनसीईआरटी से डाला गया है, तो भाई इसलिए सिलेबस पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। अब इसमें से जो क्वेश्चंस आएंगे तो वो डेफिनेटली आपको उसमें एमसीक्यू स्किल आपको ग्रेजुएशन लेवल का होना चाहिए, आप उसको काफ़ी अच्छे से डील कर सकते हो, ठीक है। तो जनरली कॉन्सेप्ट मिला करके आता है, तो इसलिए सिलेबस पर मत जाइए। सिलेबस आपको लिख दिया है एनसीईआरटी बुक से, बट इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है कि इससे जो क्वेश्चंस निकलते हैं वो आपको कैसे और कितने कम टाइम में डील करना है। क्योंकि आपको मैंने आपको बताया था कि 180 क्वेश्चन आना है, ठीक है। तो 180 क्वेश्चन आएगा और आपको 180 मिनट ही दिया जाएगा पर क्वेश्चन, तो आपको उसी तरह से आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, राइट। तो मज़ा आएगा काफ़ी। आगे देखिए, फिर अब हमारा पॉलिनोमियल, तो पॉलिनोमियल भी आप बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हो, ठीक है। पॉलिनोमियल की बात करें तो इसका पोल डेफिनेशन वन वेरिएबल के लिए एग्जाम्पल और counter example, right, coefficient of polynomial, zero polynomial, degree of polynomial, constant, linear, quadratic, cubic, monomials, binomials, trinomials, ये सब आप पढ़ने से पढ़ते आ रहे हो। Zeros of polynomial, relation between zeros and coefficient, right, remainder theorem, ये सब देखिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। फैक्टर थ्योरम, फैक्टराइजेशन, ठीक है, पॉलिनोमियल का। उसके बाद जो अलजेब्राइक एक्सप्रेशन है, अब यहाँ पे आपको इमेज लगा के रखा है, तो ये इमेज ये एनसीईआरटी से ही लगा के रखा है, कोई नई चीज़ नहीं है, सारी चीज़ें आप जानते हो, बट हमको इससे क्वेश्चंस करने हैं, राइट। फिर आप देखोगे linear inequation in two variable, तो लीनियर इनइक्वेशन में भी बहुत सिंपल जो लीनियर सॉरी लीनियर इक्वेशन है ओनली, तो लीनियर जो इक्वेशन होता है x plus b y plus c form का, तो इसके बारे में तो बहुत ईजी है, तो ये सब तो आप बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हो क्लास सिक्स लेवल से, ठीक है। तो आपके लिए कोई यहाँ पे इशू नहीं होने वाला। फिर आप देखोगे pair of linear equation in two variable, right, दो वेरिएबल में पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन, तो भाई ये तो इसमें किसी भी तरह का क्वेश्चन आप बचपन से करते भी आ रहे हो, पढ़ाते भी होगे आप सिक्स सेवन एट नाइन टेन में, right, by method of substitution, by method of elimination. तो इसमें अब आपकी अंडरस्टैंडिंग और जो इसके क्वेश्चन इस लेवल के आते हैं तो उस पर ध्यान देना है। बीच में इसका जो है फॉर्मेट चेंज था, इस बार फॉर्मेट इसने किया है कि आपको आ, मैंने जैसा आपको बता दिया एक लेक्चर में अच्छे से कि 180 नंबर का जो रिटन टेस्ट हो रहा है तो इसमें 100 नंबर आपको मैथ का रहेगा, राइट, और 80 नंबर में आपका जनरल अवेयरनेस है, करंट अफेयर है, एप्टीट्यूड है, मैथमेटिक्स कुछ बेसिक तो नहीं है, पेडागोगी वगैरह है, तो वो सब है। तो ये दोनों तो आपको इसमें हंड्रेड में मैक्सिमम नंबर लाने की कोशिश करना है, ठीक है। इस बार ये फॉर्मेट है, इसके पहले वाले एग्जाम में तो आपको सारा कॉमन रहता था, तो इस बार देखिए सिलेबस काफ़ी सिंपल लगा के रखा है, थोड़ा सा आपको इसमें प्रैक्टिस करना है, ठीक है, वो मैं करवाऊंगा, बिल्कुल निश्चिंत रहिए। अब देखिए यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको दे रखा है, तो ये सब भी तो भाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हो आप।
तो सिलेबस देख करके ना आपके मुंह में पानी आता होगा कि भाई एग्जाम में लगता है अभी दे दूंगा, तो बिल्कुल दे देंगे, सब सारा कुछ आप पढ़ते आए हो, ठीक है। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ए एम और A P, right, daily life problem को सॉल्व करना, इसमें एप्लीकेशन। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आप देखोगे तो बिल्कुल जो है टेंथ लेवल का, सिर्फ आपको प्लेन के बारे में जानना है, right, graph of linear equation, distance formula, section formula, ये सब जानना है इंटरनल डिवीजन के बारे में। फिर आप देखोगे यूक्लिड्स ज्योमेट्री, तो यूक्लिड ज्योमेट्री के बारे में भी आप पहले से पढ़ते आ रहे हो, ठीक है। Euclid method of formalising observed phenomena into rigorous mathematic, mathematics with definition, common obvious notions, axioms, postulates, theorems, तो ये सब सारा चीज़ जो है जो यूक्लिड से है रिलेटेड, इंटरेस्टिंग चीज़ें इसमें भी मज़ा आएगा देखिएगा तो, ठीक है। तो अभी सिलेबस देख करके मत ये होइए, ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है यूक्लिड, जिन्होंने पढ़ा है वो जानते होंगे या पढ़ा भी रहे होंगे आप, ठीक है। लाइन और एंगल के बारे में फिर आप देखोगे तो लाइन्स और एंगल के बारे में बिल्कुल आप जो है बहुत सारे क्लास में नाइन्थ में भी पढ़ाते आ रहे हो, टेंथ में भी पढ़ाते आ रहे हो। ट्रायंगल के बारे में देखोगे तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल हो गया, राइट, एस ए एस कॉन्ग्रुएंस, तो ए एस ए, तो एस एस एस, इस तरह का कॉन्ग्रुएंसी तो बहुत सारा आपने पढ़ा करके रखा है, तो इस पर भी हम लोग बात करेंगे डिटेल में, राइट। और इससे कुछ जो बारीक क्वेश्चन आता है उसको भी देखेंगे, क्योंकि ये सब इंटरेस्टिंग पार्ट होगा आपको, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं रहती, तो उसमें आपको एक बार रिकॉल कर लेना है, ठीक है। तो आप देखोगे पूरा एन सी ई आर टी के बुक से क्लास एट, क्लास नाइन, क्लास टेन से उठा करके यहाँ पे पेस्ट किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हो ट्रायंगल के और भी सारे प्रॉपर्टीज़ को एकदम इक्वल करके लिख दिया है, ठीक है। इससे कुछ अलग भी आ सकता है बिल्कुल, चूँकि ट्रायंगल की बात है तो सारी बातें बस सिलेबस की लिखी हुई हैं, बट आपको ट्रायंगल को पूरा जानना है, right. Proportional, similar, right, congruent, फिर जो सिमिलर के जो थ्योरम्स हैं, जो रिजल्ट हैं, जो कॉन्ग्रुएंट के जो रिजल्ट्स हैं, राइट, फिर जो भी इसमें एंगल प्रॉपर्टी होता है, तो सारा जो भी रिजल्ट बनेगा एक एन सी ई आर टी से स्पेशली, जो कि एन सी ई आर टी में काफ़ी डिटेल में सब कुछ दिया रहता है, और वो अलग सी बात है कि हम लोग उसको अच्छे से देखते नहीं। फिर देखिएगा आप यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल्स में आपको डायगोनल, ठीक है, parallelogram, congruent triangle, parallelogram opposite sides are equal and conversely, ये पूरा प्रॉपर्टी आपको वन बाई वन करके यहाँ पे लिख दिया है। तो ये सारा कह लीजिए कि जो है आ, ऐसे भी आपको याद रखने में इजी होगा कि चूँकि आपको सब प्रॉपर्टी ही लिख दिया है, ठीक है, कि पैरेललोग्राम में क्या होता है, डायगोनल बाइसेक्ट करता है, ठीक है, each other and conversely. In a triangle the line segment joining the mid point of any two sides is parallel and to the third side. तो पूरा प्रॉपर्टी लिख दिया है वन बाई वन करके, तो इसलिए थोड़ा सा लंबा दिख रहा है, सिलेबस में कुछ दमखम नहीं है, ठीक है, आपको एक तरफ से। फिर यहाँ पे आप देखोगे सर्कल्स, ठीक है, सर्कल में equal chord of circle subtend equal angle at the centre, तो कितना अच्छा है ना, and motivate its converse, the perpendicular from centre to the circle, To a chord bisects the chord, तो कॉर्ड प्रॉपर्टी हो गया, ठीक है, एंगल सबस्टेंट प्रॉपर्टी हो गया, राइट, कॉन्ग्रुएंट सर्कल्स हो गए। तो सेंट देखिए सर्कल इंटरेस्टिंग चीज़ है, सर्कल से क्वेश्चन आता है, मज़ेदार क्वेश्चन आएगा। ये सारे प्रॉपर्टीज़ को आप जब यूज़ करोगे तो मैं सारा पढ़ाऊंगा, मैं आपको बताऊंगा कि कितना इंटरेस्टिंग इन, इन सब प्रॉपर्टीज़ को आप लेकर के आप जल्दी जल्दी आपको क्वेश्चन करना होता है, क्योंकि क्वेश्चन इसका कुछ कुछ आप देखोगे ना तो आपको थोड़ा सोचने में टाइम लग जाता है, तो सोचना नहीं है क्योंकि आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा रहनी चाहिए ताकि आप सर्कल वगैरह का क्वेश्चन काफ़ी आसानी से एग्जाम में कर पाओ, ठीक है। फिर आप देखिए यहाँ पे एरिया है, तो इसमें हीरोन्स फार्मूला हो गया, एरिया ऑफ सेक्टर हो गया, सेगमेंट ऑफ सर्कल हो गया, problem based on perimeter circumference, ठीक है, F of set plane figure ऊपर जो बताया गया था सर्कल को लेके, पैरेललोग्राम को लेकर के, क्वाड्रिलेटरल को लेके, तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पे दे दिया है। तो इतना ही सिलेबस है भाई, तो कुछ है नहीं। अगर आप देखेंगे ना तो है क्या कि सिंपली आपको जो है जो सिमेट्रिक जो शेप्स है, ट्राइंगल, सर्कल, क्वाड्रिलेटरल, उसके बारे में पढ़ना है, ठीक है, एरिया के बारे में जानना है, रियल नंबर के बारे में जानना है, राइट, जो है बेसिक आपको जो है कोऑर्डिनेट प्लेन के बारे में जानना है, linear equation one variable two variable के बारे में जानना है। तो सिलेबस देखिए कोई दमखम नहीं है, ठीक है, सिलेबस आप बार बार भी देख सकते हो। तो इस सिलेबस के हिसाब से आप सोचोगे ना कि मैं टॉपिक करूँ तो टॉपिक आपका पहले से पढ़ा हुआ है, बट उसको हम लोग रिकॉल करेंगे, पूरा पूरा मैं कोर्स आपको दूंगा, ठीक है। और जो इम्पोर्टेंट होगा ना आपके लिए वो क्या होगा, वो होगा एमसीक्यू स्किल, ठीक है, कि जो एमसीक्यू जिसके आते हैं तो उसको आप किस कैसे डील करते हो, ठीक है। तो इसका स्किल आप में होना चाहिए। और बहुत तरह का स्किल स्किल पे ही मैं बात करता रहा हूँ, तो इसी पे मैं जोर देता हूँ, क्योंकि मैं देखता हूँ कि जो बड़ी वजह है जिससे आपका जो है सिलेक्शन नहीं होता वो ये है कि कम क्वेश्चन आप कर पाते हो, टाइम आपका गुजर जाता है, ठीक है। तो एक्चुअली क्या होता है कि आप बहुत स्लो रह जाते हो, तो आपको स्लो नहीं, इसमें एक्चुअली सिलेबस आपको छोटा इसलिए रखा है ना कि आपको ये फास्ट हैंड करना चाहता है, ठीक है, कि आप बिल्कुल फास्ट हो, और सिर्फ फास्ट हैंड नहीं हो बल्कि क्या हो उसके साथ आप में एक्यूरेसी भी होना चाहिए, ठीक है, तो आप उसके साथ एक्यूरेट भी हो। और एक्यूरेसी कब आता है, तो जब आप में उस तरह का कॉन्फिडेंस नज़र आता है। तो एक्चुअली छोटा सिलेबस आपको दिया है, टारगेट छोटा दिया है, बट कॉन्फिडेंस आपसे बड़ा चाहता है ये एग्जाम, ठीक है। तो आप बड़े कॉन्फिडेंस के साथ इस एग्जाम में बैठोगे, ठीक है, प्रैक्टिस अच्छी रहेगी तो आप डेफिनेटली एग्जाम को कवर करोगे। तो बहुत जल्दी देखिएगा ये कोर्स मेरे एप्लीकेशन पे आ जाएगा। अभी एप्लीकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। और अभी मैं कुछ कोर्स में बिजी हूँ, ठीक है, जैसे ही मैं वहाँ से फ्री होता हूँ बहुत जल्दी मैं इसके लिए कोर्स ले आऊँगा, ठीक है, और वो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा, ठीक है। Thank you very much.